हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं social media addiction के बारे में, या यूं कहें mobile addiction के बारे में। दोनों इक्वल है। और ये अचानक से मेरे को बनाने का मन क्यों किया आपके सामने, मैं सोचा कि इस वीडियो को क्यों बनाऊं, क्योंकि लगभग चार दिनों से ये mobile addiction जो शब्द है ना, इससे, इसी शब्द से मैं बाहर निकलना चाहता था, क्योंकि मैंने भी बहुत सारे वीडियो देखे यूट्यूब पे और बहुत सारे ऐसे रूल अपने आप पे अप्लाई किया कि जिससे मैं इस mobile addiction से बाहर निकल पाऊँ, इस फ़ोन को कम से कम छोड़ के और मैं दूसरा रास्ता पकड़ूं। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा था। लगभग बहुत सारे दिन बीतने के बाद आज जो मेरा लाइफ है, अगर स्क्रीन टाइम मेरे मोबाइल का, अगर अभी मैं आपको जैसे रिप्रेजेंट कर रहा है, दिख रहा है आज का, लगभग दो घंटा से अढ़ाई घंटा मैं पूरे दिन में यूज कर पाता हूँ। और मैं इससे कैसे बाहर निकला, वही चीज़ मैं आपके इस वीडियो में बताने वाला हूँ। पांच ऐसे TIPS आपको बताऊंगा जिससे आप इस mobile addiction से या social media addiction से बाहर निकल सकते हैं। आपको यकीन नहीं होगा कि अभी के समय में बड़े हैं चाहे छोटे हैं, ये डिपेंड नहीं करता है, चाहे आप स्टूडेंट हैं। खास करके ये जो मैं पूरा वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए बना रहा हूँ, क्योंकि आप एक स्टूडेंट हैं और आपको अपना करियर बनाने का ये सुनहरा मौका है। अगर अभी के समय आप mobile addiction में अगर पड़ जाते हैं ना, तो पूरा जीवन आप पछताएंगे। जो आपसे बड़े हैं वो लोग भी आजकल बहुत ज़्यादा mobile addiction में जुड़ चुके हैं, social media के अंदर जा चुके हैं, लेकिन वो लोग कहीं ना कहीं से तो जॉब करके आपके लिए पैसा लाते ना हैं। इसीलिए मैं उनको साइड करके पूरा वीडियो आप पे डेडिकेटेड है। ये जितना वीडियो मैं बना रहा हूँ, जो भी कंटेंट आपको बताने वाला हूँ, ये पूरा वीडियो आपके लिए ही बनाया गया है। चलिए इस वीडियो को हम लोग शुरुआत करते हैं और अपना कीमती समय निकाल के इस वीडियो को देखने का प्रयास जरूर करिएगा। क्या आपको पता है कि जो ऐप डेवलप करते हैं, जैसे इंस्टाग्राम ऐप को डेवलप किया जाता है, व्हाट्सएप ऐप को बनाया जाता है, चाहे फेसबुक ऐप को बनाया जाता है, तो वो कैसे बनता है? वो हमारे और आपके जैसे लोगों को देख के बनाया जाता है कि किस प्रकार से हम लोग अपना उस ऐप को कितना समय देंगे, कैसे देंगे। एक कलर भी अगर ऐप का डेवलप किया जाता है ना, तो आपको देख के बनाया जाता है कि क्या यूजर उस कलर को देख के उस ऐप में आएंगे। एक छोटा सा चीज़, छोटा छोटा बारीकी से देखा जाता है यूजर के लिए, क्या उस चीज़ को देख के यूजर उस ऐप में आएंगे। सोचो कि एक ऐप को बनाने के लिए क्यों उतना मेहनत किया जाता है, क्योंकि उस ऐप से वो झोरा भर के पैसा कमाते हैं और आप उसके बदले में अपना कीमती समय आपके जैसा और हमारे जैसा लोग उस ऐप को देते हैं। और अभी के समय में बहुत सारे युवा हैं, बहुत सारे यूथ हैं जो एक स्टोरी तक डालते हैं ना, एक एग्जाम्पल से बताते हैं, आप अपने से रिलेट कर पाइएगा। एक आप स्टोरी डालते हैं ना, चाहे जिसके लिए डालते हैं, आप पांच बार उस स्टोरी को खोल के दे, जा, देखते हैं, पांच बार दिन में या दस बार, उससे ज़्यादा ही देखते होंगे। स्टोरी को खोल के देखते हैं कि जिस पर्सन के लिए आप स्टोरी लगाए हैं, क्या वो पर्सन आपको देखा है।
अरे इतना क्यों टाइम बर्बाद करते हो, डायरेक्ट उस पर्सन के पास भेज तो दो। चाहे जिसके पास आप हाई हेलो भेजने के लिए मैसेज करते हो, आप पाँच बार दिन में दस बार या घंटों बार आप जाके जरूर उस इंस्टाग्राम है चाहे व्हाट्सएप है जरूर खोल के देखोगे कि जिसके पास आप मैसेज किए हो क्या उस मैसेज को सीन किया है। यही से चालू होता है हमारा mobile addiction, यहीं से शुरुआत होता है। और अभी के समय में आप देखो कि हर एक एप्लीकेशन अपना नया नया अपडेट लाने में चालू कर दिया है। क्यों ला रहा है? जैसे कि देखो इंस्टाग्राम पे रील्स का फीचर नहीं था, लेकिन अभी इंस्टाग्राम पे रील्स का फीचर आ गया। मतलब कुछ दिन पहले नहीं था, अभी जस्ट उस पर लाया गया, क्योंकि टिकटॉक जैसे ही बैन हुआ इंस्टाग्राम को लगा कि हाँ मैं इससे कुछ प्रॉफिट कमा सकता हूँ, तो यहाँ पे भी वो क्या किया, रील्स का फीचर ला दिया और आज इंस्टाग्राम बोरा भर के पैसा कमा रहा है। वैसे ही अगर आज के आज से दो तीन दिन पहले अगर जो लोग अपडेट रहते होंगे SOCIAL MEDIA पे, उनको पता होगा कि व्हाट्सएप भी एक ऐसा अपडेट ला चुका है जिसमें हम लोग बहुत सारे यूजर का चैनल एक बन जा रहा है और वहाँ पे जाके हम अलग-अलग कंटेंट को देख सकते हैं। तो व्हाट्सएप भी कुछ डेवलप होते जा रहा है। तो हर एक एप्लीकेशन अपने आप में डेवलपमेंट क्यों करता है? क्योंकि उसे पैसा कमाना है और आपको इंटरेक्ट रखना है, मतलब आपको से जुड़े हुए उसको रहना है। और हम लोग उसमें डे बाय डे फंसते जा रहे हैं। एवरेज टाइम मैंने गूगल पे सर्च किया कि एवरेज टाइम स्क्रीन टाइम कितना होता है हर एक व्यक्ति का, तो सात घंटा मेरे सामने आया एवरेज टाइम। और आज के यूथ का अगर बात करें तो नौ घंटा दस घंटा आम बात है उनके लिए, पूरा अपना कीमती समय बर्बाद कर देते हैं SOCIAL MEDIA पे। और बाद में आके मेरे से ये कहते हैं, चाहे बाद में जाके कहीं मोटिवेशनल दस पंद्रह दिन बीस दिन जब बर्बाद हो जाता है तो जाके एक मोटिवेश-, motivational video देखते हैं कि किस प्रकार से मैं पढ़ाई स्टार्ट करूँ। जो चीज़ उनको करना है वहाँ पर उनका मन नहीं लगता। एक सिंपल और एक एग्जांपल बताते हैं, जैसे आप ड्रिंकिंग करोगे, ड्रिंकिंग मतलब हुआ कि जैसे आपको कुछ नशा पदार्थ आपको यूज करना है, तो उसको अगर आप एडप्ट करने जाओगे तो आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा, एक आपको गलत संगत आपको एडप्ट करा देगा और उसका आप लत लगा देगा। लेकिन एक पढ़ाई ऐसा चीज़ है, कितना भी आपको दोस्त अगर आपको समझा देना, कितना भी टीचर आपको समझा, समझा दे, लेकिन आप पढ़ाई जल्दी नहीं करते हो। तो जो भी कठिन चीज़ है ना, जिस पे हम लोग इनपुट जैसे तुरंत दे और तुरंत आउटपुट मिलता है ना, वो चीज़ हम जल्दी करते हैं। लेकिन इनपुट देने के बाद अगर प्रोसेस में अगर समय लगता है, उस चीज़ में हमारा मन नहीं लगता है। देखो, इतना मैं घुमा फिरा के आपको समय बर्बाद करना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि आपको भी लगा कि भैया समय बर्बाद कर रहे हैं, लेकिन जो चीज़ मैं इसके पहले बताया था वो सब आपके लिए इंपॉर्टेंट था, क्योंकि आप अपने आप से रिलेट जब तक नहीं कर पाओगे तब तक इस वीडियो को आप देख नहीं पाओगे। तो मैं समय ना बर्बाद करते हुए आपको पांच वैसे TIPS बताने वाला हूं जिससे आप SOCIAL MEDIA addiction से बाहर निकल सकते हैं। पहला जो TIPS है ये है कि आप एक्सटेंशन बोर्ड का यूज ना करें। हाँ, ये सही चीज़ है कि आप एक्सटेंशन बोर्ड का यूज ना करें। रात को सोते समय भी लोग ये करने चालू कर दिए हैं कि मोबाइल चार्ज में लगाते हैं तो मोबाइल जब भी चार्ज में लगाते हैं तो कुछ अपने जहाँ पे आप सोते हैं उससे दूरी पे मोबाइल चार्ज में लगाएं, चाहे कहीं भी मोबाइल चार्ज में लगा रहे हैं तो उसको दूर ही रखें अपने पास से, कि कम से कम जितना देर मोबाइल चार्ज में हो वो कम से कम रेस्ट में रहे। उसको भी तो रेस्ट करने का हक है कि नहीं, वो भी तो आराम कर सकता है ना। लेकिन अभी के समय क्या है कि हम लोग रात को सोते समय भी मोबाइल यूज करते हैं, क्योंकि एक्सटेंशन बोर्ड यूज करते हैं। हम लोग आदत हो गया है कि हम लोग सोते समय भी मोबाइल को पास में ही चार्ज में लगाएं, जबकि 10 मिनट भी अगर मोबाइल चार्ज में रहेगा ना तो आप चार्ज में लगा के यूज जरूर करिएगा अगर आपके पास में मोबाइल रहेगा तो। तो सबसे पहला जो TIPS है कि एक्सटेंशन बोर्ड का यूज ना करें और मोबाइल को ज़्यादा से ज़्यादा चार्जिंग समय अपने से दूर ही रखें। जो दूसरा TIPS है ये है कि अपने मोबाइल के सेटिंग को चेंज करें। बहुत सारे ऐसे मोबाइल के सेटिंग है जिसको चेंज करने के बाद आप SOCIAL MEDIA addiction से बाहर निकाल सकते हैं। अगर आप कहेंगे तो इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो आपको बना दूंगा। बहुत सारा ऐसे ऐसे सेटिंग है जिसको करने के बाद आप आसानी से mobile addiction से बाहर निकल सकते हैं। ठीक है, तो सेटिंग अब जब यूट्यूब पर सर्च करेंगे बहुत सारे सेटिंग मिल जाएंगे, जिस प्रकार से डिजिटल वेलबींग एक है उसके अंदर जाएंगे तो फोकस मोड मिलेगा, चाहे आपका एयरप्लेन मोड हो गया, ये सब का हेल्प लेके आप बहुत सारे अपने टाइम को बचा सकते हैं। जो तीसरा TIPS है टर्न ऑफ नोटिफिकेशन। सबसे पहला एक महत्वपूर्ण काम ये है, अपने मोबाइल का टर्न ऑफ नोटिफिकेशन कर दें, मतलब नोटिफिकेशन को ऑफ ही कर दें। कोई भी काम हो उसे नहीं मतलब है, कोई महत्वपूर्ण अगर आपके पास आ रहा है कोई नोटिफिकेशन फिर भी आप ऑफ कर दें। जब आपको समय मिले तब आप जाके मोबाइल को यूज करें। जब भी आपको कीमती अपना अपना समय जब आपको लगे कि आपका काम खत्म हो चुका है तब आप जाके उस मोबाइल को यूज करें और उस समय आप देख सकते हैं किसका फ़ोन आया है, किसका कॉल आया है, किसका मैसेज आया है, लेकिन नोटिफिकेशन को ऑफ कर दें। ये तीसरा TIPS. चौथा आपका सेटिंग है डिस्ट्रैक्शन ऐप को डिलीट कर दें। जितना भी डिस्ट्रैक्शन ऐप है जिसको आपको लग रहा है कि टाइम वेस्टिंग है, आप उसका काम जब भी उसका यूज करते हो तो आप उससे टाइम वेस्ट करते हो, उस उस ऐप से आपको एक परसेंट भी प्रॉफिट नहीं है, सिर्फ आपका टाइम का वेस्ट कर रहा है। वैसे आपको अभी के अभी ईमानदारी के साथ अपने मोबाइल से डिलीट कर दें। जो पांचवा जो TIPS है ये आप कर सकते हो अगर आपको लगे तो। पांचवा जो TIPS है, अपने मोबाइल के जो सेटिंग पासवर्ड है, जो मोबाइल का आपका जो पासवर्ड है उसको लॉन्ग रखना कोशिश करें। मतलब फिंगरप्रिंट अगर सिस्टम आपके मोबाइल में है तो उसको हटा के एक नंबर वाला कोई बड़ा सा पासवर्ड रखें कि जब भी आप सुबह सो के उठें तो जैसे नींद में ही कितना लोगों को सबसे पहले सो के उठते हैं तो मोबाइल यूज करने का आदत रहता है। अगर लॉन्ग पासवर्ड रहेगा तो आप नींद में कम से कम पासवर्ड को तो खोल नहीं पाएंगे, कठिनाई होगा, जिसके कारण जब तक आप पूरे अच्छे से अपना नींद पूरा नहीं कर पाएंगे तब तक आप उस मोबाइल को नहीं खोल पाएंगे। अपना mobile addiction या social media addiction से बाहर निकल सकते हैं। लेकिन इन पांचों TIPS के बाद आपको ईमानदार बनना पड़ेगा, आपको अपने से ये प्रॉमिस करना पड़ेगा कि आज से मेरे को इससे बाहर निकलना है। वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते उम्मीद करता हूं कि आप जरूर इससे बाहर निकलेंगे और आज से ही इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। तो वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस टाइप के इस चैनल पर वीडियो आते रहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।